दोस्तों अजवायन एक प्रकार का भारतिय मसाला है जो लगबग सभी घरों में अप्लब्द होता है अजवायन को विविन प्रकार के भारतिय विएंजनों में मसाले के तौर पर इस्तमाल किया जाता है किन्तो इसका इस्तमाल केवल यहीं तक सीमित नहीं है इसमें कई महत्पूर्ण प्रापर्टीस पाई जाती हैं जो इससे स्वास्त सम्बंदी अन्य समस्याओं के लिए भी खास बनाती है स्वस्त पाचन से लेकर वेट लॉस तक मेडिकल साइंस भी अजवाईन के फायतों को प्रमानित कर चुका है मेरी दादी सालों से एसीडिटी की समस्या में अजवाईन की चाह या अजवाईन का पानी पीती आ रही है वहीं वे हम सभी को सुभा खाली पेट खास कर पाचन समस्याओं में इसका सेवन करने की सलहा भी देती थी उनकी इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैंने अजवाईन के पानी के फायतों पर कुछ अधिक रिसर्च प्राप करने की कोशिश की और परिणाम देखने के बाद सोचा क्यों ना इस मेजिकल वाटर के फायतों को आपके साथ भी शेयर किया जाए तो चलिए आज के इस वीडियो में जानते हैं कि आखिर खाली पेट अजवाईन का पानी पीना सेहत के लिए किस तरह से फायतों हो सकता है पाचन क्रिया को देता है बढ़ावा नियमित सुभा उठकर खाली पेट अजवायन का पानी के सेवन से पेट में गैस नहीं बनती इसके अलावा ऐसीडिटी की समस्या में भी ये बेहद फायद मन होता है आप चाहें तो इसकी गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए इसमें अद्रक जीरा नी बुकारस एतियादी मिला सकते हैं अजवायन के फायदे केवल यही तक सीमित नहीं है ये पाचन संबंदी तमाम समस्याओं के लिए बेहद फायद मन है नियमित रहता है बावल मुवमेंट अजवायन के पानी के सेवन से आपका बावल मुवमेंट नियमित हो जाता है रिसर्च के अनुसार इसकी प्रापर्टीज कब्स की इस्तिती पैदा नहीं होने देती साथी अजवायन की गर्मा गर्म चाय आपके पेट को साफ करती है और मल को मुलायम बनाती है जिससे की मल आसानी से बाहर निकल पाता है ये उन लोगों के लिए बेहत महत्पूर हो सकता है जिनने कौंस्टिपेशन और डायरेय के शिकायत रहती है पेट दर्द से राहत प्रदान करता है अजवायन नरूतानी की तरह काम करता है जो आपके नसों को रिलेक्स रहने में मदद करती है ऐसे में मेंस्ट्रेशन और अन्य पाचन सम्बंदी समस्याओं से होने वाले पेट के दर्द में इसका सिवन फाइदिमन माना जाता है ये पेट दर्द का एक प्रभावी घरिलू नुसका है इसे आप जरूर ट्राइ करें इतना ही नहीं यदि आपके पीरियड अन्यमित है तो न्यमित रूप से अजवायन के सिवन से आपके पीरियड भी रेगुलर होते हैं इंफेक्शन से बचाव करता है नेशनल लाइबरेरी आफ मेडिसिन द्वारा प्रकाशित अध्यन के अनुसार अजवायन में एंटी, माइक्रोपाइल, एंटी सेप्टिक और एंटी पेरासिटिक प्रापर्टीज पाई जाती हैं जो इसे सर्दी खासी माउट इंफेक्शन खासकर बरसात के मौसम में होने वाले संक्रमन का एंटी डोट बनाती हैं ऐसे में आपको हर मौसम में अजवायन का पानी जरूर पीना चाहिए किन्तु बरसात में खासकर इसका सिवन करना महत्वों हो जाता है क्योंकि इस दोरान विभिन प्रकार के संक्रमनों का खत्रा अधिक होता है रेस्पेर्टरी समस्यां को नियंद्र करता है अजवायन आपके लंग्स को पूरी तरह से साफ कर देती है जिससे की ब्लॉकेज नहीं होता और आपको रेस्पेर्टरी समस्यां परिशान नहीं करती ये उन लोगों के लिए अधिक प्रभावी साबित हो सकता है जो अस्तमा से बीडित है अस्तमा के मरीजों में ये एर पासिस को बढ़ा देता है जिससे की आप बहतर तरीके से सांस ले पाते हैं आयो दोस्तों अब जानते हैं कि अजवायन का पानी तयार कैसे किया जाए इसे बनाने के लिए आपको चाहिए एक चमच अजवायन एक गिलास पानी, एक चोता ही चमच हल्दी पाउडर, एक चुटकी काला नमक और थोड़ा सा शहद एक पैन में पानी चड़ा दें और इसे अच्छी तरह से गर्म हो जाने दें फिर इसमें अजवायन और हल्दी डालें और देर तक उबलने दें इसके बाद इसे चान कर निकालने आप अपने अनुसार, काला नमक और थोड़ा सा शहद मिलाएं और इसे एंजवाय करें आप चाहें तो इसमें नीबू का रस्त में मिला सकते हैं इसे और अधिक प्रभावी बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा जीरा, काली मिर्च तुलसी की पतियां या पोदेनी की पतियां मिलाई जा सकती हैं दोस्तों वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिए साथी नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले